सभी साथियों को मेरा नमस्कार। I hope आप सभी लोग बेहतरीन होंगे। आज हम इस वीडियो में 2023 में जो इंग्लिश क्वेश्चन पेपर हुआ है class 12th के अंतर्गत 316 जेड डब्ल्यू, इस क्वेश्चन पेपर में सेक्शन बी यानी राइटिंग सेक्शन के अंतर्गत क्वेश्चन नंबर 2 मैं आपसे एक आर्टिकल लिखने के लिए पूछा है और यह आपका क्वेश्चन है वेज यानी कि तौर तरीके एंड measures और उपाय टू eradicate निवारण करने के लिए dowry system दहेज प्रथा को। Ways and measures to eradicate dowry system दहेज प्रथा को निवारण करने के तौर तरीके एवं उपाय। इस टॉपिक पर आपको आर्टिकल लगभग 100 से 150 वर्ड्स के बीच में लिखना है। तो आइए साथियों हम देखते हैं इसका आंसर। तो आप इसका आंसर लिखेंगे the dowry system यानी कि दहेज प्रथा ऑल्दो भले ही इलीगल अवैध है इन इंडिया भारत में। The dowry system although illegal in India दहेज प्रथा भले ही या हालांकि भारत में अवैध है। तो साथियों ऑल्दो के साथ तो कॉमा या यट का अर्थ आप लेते हैं फिर भी, तो फिर भी कॉन्टिन्यूज बनी हुई है to be a pervasive social problem यानी कि एक व्यापक सामाजिक समस्या। The dowry system although illegal in India continues to be a pervasive social problem. दहेज प्रथा भले ही भारत में अवैध है फिर भी यह एक व्यापक सामाजिक समस्या बनी हुई है। That affects जो प्रभावित करती है मिलियंस ऑफ फैमिलीज लाखों परिवारों को, पार्टिकुलरली खास तौर पर या विशेष रूप से इन रूरल एरियाज यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में। That affects millions of families particularly in rural areas जो खास तौर पर या विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में लाखों परिवारों को प्रभावित करती है। Dowry रिलेटेड जो दहेज है वह संबंधित है वॉयलेंस हिंसा से, हरासमेंट, उत्पीड़न से, एंड डिस्क्रिमिनेशन और भेदभाव से, अगेंस्ट वुमेन, महिलाओं के खिलाफ। Are are all are all too common, यानी कि यह प्रणाली जो है वह बिल्कुल क्या है, महिलाओं के खिलाफ दहेज से बिल्कुल आम है या बिल्कुल साधारण है। अब यहाँ तक पहले देख लेते हैं। Dowry related violence, harassment and discrimination against women are all too common, यानी कि महिलाओं के खिलाफ दहेज संबंधी हिंसा, उत्पीड़न और भेदभाव बहुत ही आम है या साधारण है। एंड एफर्ट्स और प्रयास टू eradicate, निवारण करने के लिए, the system, इस पद्धति को have been largely, यानी कि एक विशाल तरीके से इनइफेक्टिव, क्या रहे हैं, अप्रभावी रहे हैं। And efforts to eradicate the system have been largely ineffective, और इस प्रणाली को खत्म करने के प्रयास काफ़ी हद तक अप्रभावी रहे हैं। टू एड्रेस दिस इशू, इस मुद्दे के समाधान के लिए, टू एड्रेस दिस इशू, इस मुद्दे के समाधान के लिए, देयर इज अ नीड, एक आवश्यकता है, देयर इज अ नीड, एक आवश्यकता है, for a multi pronged approach, यानी कि बहुआयामी दृष्टिकोण की। To address this issue there is a need for a multi pronged approach, यानी कि इस मुद्दे के समाधान के लिए एक बहुआयामी दृष्टिकोण की आवश्यकता है। दैट इन्वॉल्व्स, जिसमें शामिल होनी चाहिए एजुकेशन, यानी कि शिक्षा, क्या शामिल होनी चाहिए साथियों, शिक्षा शामिल होनी चाहिए, अवेयरनेस रेजिंग और जागरूकता बढ़नी चाहिए, लीगल रिफॉर्मर्स और कानूनी सुधारक, एंड कम्युनिटी एंगेजमेंट और सामुदायिक सहभागिता शामिल होनी चाहिए। यानी कि अगर आप इसे समाप्त करना चाहते हैं तो इसमें शिक्षा शामिल होनी चाहिए और जागरूकता बढ़ावा होना चाहिए, कानूनी सुधार और सामुदायिक सामुदायिक सहभागिता शामिल होनी चाहिए। सम measures यानी कि कुछ उपाय दैट जो नीचे दिए गए हैं। आप चाहें तो पहले इतने का आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं साथियों।
उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। तो दैट कुड बी टेकन, यानी कि जिन सहभागिताओं को आप दहेज में शामिल कर सकते हैं तो वे हैं include strengthening laws against dowry, creating awareness campaigns, promoting gender equality and women empowerment, and providing financial and legal assistance to victims. यानी कि इसमें दहेज के खिलाफ कानूनों को मजबूत करना, जागरूकता और अभियान चलाना, लैंगिक समानता और महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देना और पीड़ितों को वित्तीय और कानूनी सहायता प्रदान करना शामिल है। इन चीज़ों को आप शामिल करेंगे तभी जाकर इसमें थोड़ा बहुत कुछ हो सकता है। एडिशनली, इसके अतिरिक्त, एडिशनली इसके अतिरिक्त देयर इज अ नीड, एक आवश्यकता है, इसके अतिरिक्त एक आवश्यकता है to address the underlying social norms and attitude that per perpetuate the system. इसके अतिरिक्त सिस्टम को कायम रखने वाले अंतर्निहित सामाजिक मानदंडों और दृष्टिकोण को संबोधित करने और सभी के लिए सम्मान, हम्म, ये दिखा है ना, and to promote alternative values such as respect, dignity and equality for all. यानी कि और सभी के लिए सम्मान, गरिमा और समानता जैसे वैकल्पिक मूल्यों को भी बढ़ावा मिलना चाहिए। It is only through a sustained and concerted effort that we can hope to eradicate the scourge of dowry system from Indian society. आगे आपसे कहा है कि निरंतर और ठोस प्रयास के माध्यम से ही हम भारतीय समाज को या समाज से दहेज प्रथा के संकट को खत्म करने की उम्मीद कर सकते हैं। तो आप चाहें तो इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.